Dear friends, this is Nishant Rastogi and you are watching CNRI. Dear friends, अब इस डाउट को देखें तो इसमें लिखा है कि सर gic प्रवक्ता में ज्वाइनिंग के बाद लगभग कितनी सैलरी अकाउंट में आएगी, क्या इस पर टैक्स भी देना होगा? देखिए, ऐसा है कि gic प्रवक्ता में ज्वाइनिंग के बाद आप मान के चलिए कि आपके अकाउंट में लगभग साठ हज़ार रुपये, सिक्सटी थाउजेंड रुपीज़ जो होंगे आपके अकाउंट में आएंगे। और अभी आपको इस पर कोई भी टैक्स नहीं देना होगा क्योंकि आप ज्वाइनिंग करेंगे नवंबर में, तो नवंबर के बाद दिसंबर है, फिर जनवरी है, फरवरी है, मार्च है, मार्च है, ठीक है ना। यानी पाँच महीने की सैलरी जो होगी, लगभग पाँच महीने की सैलरी आप मान के चलो कि आपको मिलेगी, ठीक है ना। तो उस केस में आपका कोई भी जो होगा, आप जो होगा वो रिबेट में ही रहेंगे, ठीक है। तो इसलिए आपको कोई भी टैक्स नहीं देना होगा। उसके बाद नेक्स्ट जो फाइनेंशियल ईयर आएगा, अप्रैल से जो स्टार्ट होगा, उसमें आपको टैक्स देना पड़ेगा। अब वहाँ पर टैक्स देने के लिए आप टैक्स में ब-, टैक्स बचा भी सकते हैं। उसके लिए सबसे बेस्ट ऑप्शन जो रहता है वो पीपीएफ रहता है, ठीक है ना, और सेफ़ ऑप्शन भी रहता है। पीपीएफ इसलिए सेफ़ ज़्यादा रहता है क्योंकि वो जो पैसा होता है वो एक्चुअल में गवर्नमेंट के अकाउंट में जाता है और गवर्नमेंट इस पर लायबल हो जाती है, बैंक जो होती है वो लायबल नहीं रहती है। यानी कि आप जो भी पैसा पीपीएफ में देंगे उसको देने की जिम्मेदारी गवर्नमेंट की होती है, बैंक की नहीं। बैंक अगर करप्ट भी हो जाता है तो भी, तो भी आपका पैसा नहीं मरता, वो पैसा आपको मिल जाता है, ठीक है। हालांकि इस पर मैं एक अलग से आपको बताऊंगा कि कहाँ कहाँ पे आप बचत कर सकते हैं, सेफली बचत कर सकते हैं। इसके अलावा आप हेल्थ इंश्योरेंस ले सकते हैं। हेल्थ इंश्योरेंस लेने के बाद में जिसमें आप अपनी फैमिली और पेरेंट को, अ, जो है वो प्रोटेक्ट करते हैं। इसके अलावा आप लोन ले सकते हैं। आप एक घर खरीद लें और उसमें ब्याज, ब्याज जो होता है और उसका जो, अ, प्रिंसिपल अमाउंट होता है उस पर भी आपको टैक्स रिबेट मिलती है। तो खैर कई सारे तरीके से आप टैक्स बचा सकते हैं। ये थोड़ा सा मुद्दा बड़ा है और इस पर अलग से ही हम बात करेंगे। तो फ़िलहाल तो आपको इस सेशन में आपको जो होगा कोई भी टैक्स नहीं देना होगा। नेक्स्ट फाइनेंशियल ईयर से आपको टैक्स देना होगा और आपने अगर बचत कर ली तो आपको कोई भी टैक्स नहीं देना होगा, ठीक है। सिक्सटी थाउजेंड रुपीज़ जो है वो मैंने इसलिए आपको लगभग बताया क्योंकि ये वेरी करेगा कि आप कहाँ पर हैं, आप सिटी में हैं या आप विलेज में हैं, तो ये एच आर ए के हिसाब से चूँकि डिसाइड होता है, ठीक है। तो थोड़ा बहुत इधर उधर हो जाएगा, ज़्यादा नहीं इधर उधर होता है, ठीक है ना। आपका एन पी एस का पैसा भी कटेगा तो वो सब काट पीट के लगभग जो होगा आपको सिक्सटी थाउजेंड के आसपास अकाउंट में पैसा आ जाएगा। Okay, thank you.